इधर सिलाई मार्जिन ले लिया और इधर यहाँ पर भी सिलाई मार्जिन लेंगे आधा इंच का। उसके बाद में जो यहाँ पर हमारी जो प्लेटों के लिए बचा वो बचा 2.5 इंच। 2.5 इंच का मतलब है कि हमारी जो प्लेट पड़ेगी 1.25 इंच की पड़ेगी, जो बिल्कुल सही है। ठीक है। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel naina boutique में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको मैं सिखाने वाला हूँ plate wali pant ki cutting, और इसमें मैं ये भी बताऊंगा कि हमारी जो अंदर से पैंचा उचकता है वो क्यों उचकता है और सही तरीके से कैसे आएगा, सेंटर में मूरी कैसे निकालें, लटक इसकी कितनी रखें, काफ़ी इसमें जानकारी देने वाला हूं दोस्तों। साथ ही साथ अगर आपको पैंट के पैटर्न चाहिए या ब्लाउज़ के पैटर्न चाहिए या आपको शर्ट के पैटर्न चाहिए, अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो हमारे दिए हुए व्हाट्सअप नंबर पर इंक्वायरी करके अपने ऑर्डर को बुक कर सकते हैं। चलिए कटिंग शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, हमने जो कपड़ा बिछाया है वो बिछाया है लंबाई में, यानी कि ये इसकी लंबाई है। देखो आप कन्नी देखते होंगे, ये इसकी लंबाई है और ये इसकी चौड़ाई है। ठीक है, यानी कि ये मीटर में है और ये अरज में है। कपड़े को हमने उल्टा करके बिछाया, यानी कि ये साइड उल्टी है और जो इसकी ये अंदर की साइड है वो सीधी है। अब इसे हमें कटिंग स्टार्ट कैसे करना है, सबसे पहले तो आप अगर आपका कपड़ा सुकड़ा वगैरह है तो उस पर प्रेस वगैरह कर लें, जिससे कटिंग हमारी आसानी से और अच्छी हो सके। उसके बाद में आप इस तरीके से यहाँ पर एक निशान लगाएंगे सबसे ऊपर, ठीक है, इस प्रकार, ये देखिए। फिर एक निशान यहाँ लगाएंगे आधा इंच का इस कन्नी से गैप देते हुए, ये हमने लगा दिया। अब निशान लगाने के बाद में यहाँ पर आती है हमारी लंबाई की बारी। तो लंबाई है इसकी 37.5 इंच, यानी कि 37.5 इंच। ठीक है, तो हम 1 इंच निकालेंगे ऊपर और यहाँ पर 37.5 इंच पे एक निशान लगाएंगे इस तरीके से। उसके बाद में हमें यहाँ पर 2.5 से 3 इंच तक बॉटम में फोल्ड होने के लिए लेना होता है, तो हम यहाँ पर इसकी बॉटम में करेंगे तुरपाई। ठीक है, तुरपाई करेंगे तो हम यहाँ पर ले लेते हैं 2.75 इंच, जब बिल्कुल सही रहता है 2.75 इंच। अगर आप ज़्यादा मार्जिन लेना चाहते हैं तो आप 3 इंच तक का मार्जिन they सकते हैं। अगर आप बॉटम में सिलाई लगाना चाहते हैं तो आप 2.5 इंच ले सकते हैं। ठीक है, अब बात आती है इसकी लटक की। ठीक है, तो लटक हम निकालते हैं हिप के अकॉर्डिंग। इसकी कमर है 35.5 इंच, ठीक है, 35.5 इंच, ये हो गई 37.5 इंच। अब इसकी जो हिप है वो है 40 इंच। 40 का 4 भाग करेंगे, 1/4 लेंगे और हम यहाँ पर 10 इंच पे इसकी लटक निकाल लेंगे, क्योंकि ये पैंट लूज़ है, यानी कि प्लेटों वाली पैंट है। ठीक है, तो हमने यहाँ पर इसको इस तरीके से एक निशान लगा देना है। अगर यही पैंट हमारी फिटिंग की होती तो हम इसमें क्या करते, 40 इंच हिप के लिए हमें यहाँ पर 9.5 इंच पर निशान लगाना होता, आधा इंच कम करके। तो हम यहाँ पर इस तरीके से निशान लगाएंगे, ये देखिए। ठीक है, हल्का सा आगे बढ़ाएंगे। अब इसकी लंबाई वाला एक निशान लगाएंगे।
दूसरा जो बॉटम में हम तुरपाई करते हैं। अब फ्रेंड यहाँ पर आती है हमारी थाई। देखो दो तरीके से हमारी प्लेटों वाली पैंट कटती हैं। एक तो हम कमर का 4 भाग करके 1/4 सामने में लगाते हैं और 1.25 इंच से 1.5 इंच तक की प्लेट लेते हैं। मगर कुछ कस्टमर ऐसे होते हैं जो पैंट पहने होते हैं तो वो ये कहते हैं कि हमारी इस थाई के बराबर ही इसकी थाई रख दो, यानी कि ये, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें उसकी थाई के बराबर, यानी कि मैंने पैंट का नाप लिया है तो उसमें उसकी जो थाई है वो है 28 इंच, 28, ठीक है। 28 इंच का हम हाफ करेंगे होता है 14 इंच। ये देखिए यहाँ निशान लगाएंगे। उसके बाद यहाँ पर हम फलाई की गोलाई के लिए लेंगे 1.75 इंच और इसको बिल्कुल सीधा सीधा कर लेंगे ये, ठीक है। यहाँ पर देंगे गोलाई, गोलाई देने के बाद जहाँ से हम फलाई अटैच करेंगे वो लेंगे 2.25 इंच, ठीक है। अब हमें अपने सामने को डाउन करना है तो वो करेंगे हम 0.75 इंच और इस तरीके से ये देखिए ये हम शेप फंटी लेंगे और यहाँ से यहाँ तक रखेंगे और इसको यहाँ पर निशान लगा देंगे। निशान लगाने के बाद अब मैं आपको इसकी प्लेटें चेक करा दूँ, ठीक है। आधा इंच का यहाँ जाएगा हमारा सिलाई मार्जिन। उसके बाद में जो इसकी कमर है 35.5 इंच यानी कि 35.5 इंच, इसका 4 भाग 1/4 होता है 9 इंच में एक सूत कम, ये, ठीक है। उसके बाद हमारा अब हमने देखो इधर सिलाई मार्जिन ले लिया और इधर यहाँ पर भी सिलाई मार्जिन लेंगे आधा इंच का। उसके बाद में जो यहाँ पर हमारी जो प्लेटों के लिए बचा वो बचा 2.5 इंच। 2.5 इंच का मतलब है कि हमारी जो प्लेट पड़ेगी 1.25 इंच की पड़ेगी, जो बिल्कुल सही है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर निशान लगा दिया। निशान लगाने के बाद में आप यहाँ पर एक क्रीज का निशान ज़रूर लगाएं, क्योंकि हमें प्लेट डालना है तो प्लेट का कट लगाना पड़ता है। तो यहाँ 14 इंच, 14 का हाफ करेंगे 7 इंच। अब यहाँ पर हम इसी तरीके से यहाँ नापेंगे, जैसे कि इसकी थाई है 28 इंच, 28 का हाफ लिया हमने 14 इंच, तो यहाँ पर भी हम 14 इंच लेंगे, 28 का हाफ, इस तरीके से यहाँ निशान लगाएंगे। अब 14 का हाफ करेंगे 7 इंच। अब हमें क्या करना है, इंची टेप रखना है इस प्रकार, ये देखना, ये देखो, ठीक है, इंची टेप रख दिया। अब एक निशान यहाँ लगाएंगे, एक बीच में लगा देंगे और स्केल से इसको बिल्कुल सीधा सीधा कर लेंगे, ठीक है। ये हमने सीधा सीधा कर लिया। उसके बाद में हमारे यहाँ पर एक प्लेट और आएगी तो वो हम लेंगे यहाँ पर 3 इंच दूर, ठीक है। तो ये हमारी प्लेट हो गई एक यहाँ पर इस जगह, ये देखिए ये प्लेट हो गई, एक प्लेट हमारी ये हो गई, ठीक है। ये हमने प्लेटों के निशान लगाए हैं ये वाले। अब हमारी ये प्लेट हो गई। अब हमें क्या करना है, जिससे हमारा बॉटम बिल्कुल सेंटर में आए, हमारी पैंट की क्रीज इधर उधर ना हो और एकदम बीच में निकले। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर जो इसका बॉटम है वो है 18 इंच, ठीक है। अब हम 18 का चौथा भाग करेंगे तो यहाँ पर होगा 4.5 इधर, 4.5 इधर, ठीक है। ये देखिए ये वाला निशान है, ठीक है। तो ये टोटल जो हो गया वो हो गया 9 इंच। अब 9 इंच या 18 का हाफ हो गया। अब हमें लेना है ये शेप फंटी। अब हम फिटिंग की पैंट में जो कटिंग करते हैं तो स्केल को यहाँ से रखते हैं इस जगह से, ठीक है। मगर हमारी जो प्लेटों वाली पैंट होती है, लूज पैंट होती है, उसे हमें नीचे से लाना पड़ता है इस तरीके से, ये देखिए, ठीक है, जिससे हमें लूजिंग भरपूर मिल जाती है। यहाँ हल्का सा क्रास रखेंगे, फिर इसको पलट के रखेंगे स्केल को और यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे, ठीक है, और निशान लगा देंगे। यहाँ हल्का सा क्रास लेंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये कटिंग और जो हमने निशान लगाए हैं वो समझ में आ गए होंगे। अब हमें यहाँ पर लगाना है एक पॉकेट के मुंह के निशान। तो ऊपर वाले निशान से लगाना है 1.75 इंच, उसके बाद लगाना है 6। अब हम इसको कटिंग कर लेते हैं, यहाँ से कटिंग स्टार्ट करेंगे, ठीक है, इस जगह से। अब हमें एक कट यहाँ लगाना है, दूसरा कट यहाँ लगाना है, एक कट यहाँ लगाएंगे और एक कट हम यहाँ लगाएंगे जो हमारी क्रीज वाला निशान है। दूसरा जहाँ से प्लेट डालेंगे वो वाला कट लगाएंगे, ठीक है। अब हमारा यहाँ पर सामना कटिंग होके बिल्कुल रेडी हो चुका है, ठीक है। अब हमें कटिंग करना है back part. Back part cutting करने के लिए हमें अपने कपड़े को इस तरीके से बिछाना होता है। तो दोस्तों देखिए हमने यहाँ पर इसको बिछा लिया है अच्छी तरीके से। बिछाने के बाद में सबसे पहला जो निशान लगाएंगे वो हम यहाँ पर लगाएंगे, ये वाला, ठीक है। दूसरा निशान यहाँ लगाएंगे। अब हमें अपने सामने से जो बैक पार्ट उठाना है वो उठाना है कितना, ये बताता हूँ। सबसे पहले तो आप इस तरीके से कमर का 4 भाग लगाएंगे, ठीक है। जो होता है यहाँ पर 35.5 इंच का 4 भाग, 1/4 जो होता है वो होता है 9 इंच में एक सूत कम, ठीक है। तो यहाँ से हम लगाएंगे और उसके बाद 1 इंच लेंगे बैक पार्ट में जो प्लेट पड़ती है। यहाँ पर 2.25 इंच लेंगे हम यहाँ पर जो हमारी सीट जुड़ाई के लिए हमें चाहिए होता है। अब हम इस वाले निशान से अपना बैक पार्ट उठाएंगे 1.75 इंच और इस तरीके से निशान लगाएंगे। ये देखिए ये हमने लगा दिया, ठीक है। तो अब बात आती है हिप की। अब हमें हिप नापना है तो यहाँ पर लगाएंगे सिलाई मार्जिन। हिप है 40 इंच, 40 का 4 भाग, 1/4 होता है 10 इंच। ये देखिए ये यहाँ पर आ गया। आधा इंच की लूजिंग देंगे। उसके बाद में यहाँ से इसको निशान लगा देंगे इस तरीके से, ठीक है। और इस निशान को पूरा कर लेते हैं। उसके बाद में हमें यहाँ पर देना है इस तरीके से गोलाई, ये दे दी, ठीक है। गोलाई देने के बाद में इस जगह से हम कटिंग करेंगे।
ठीक है, और यहाँ से भी गोलाई दे देंगे। ये देखिए, ठीक है, ये आ गई। हल्का सा यहाँ चौड़ा हो गया। तो अगर आपके इस तरीके के निशान गलत लग जाते हैं तो आप ना कटिंग में से सही कर सकते हैं। देखो ये आया सही निशान, ठीक है, ये हमने लगा दिया। लगाने के बाद में अब बात आती है इधर की साइड की। तो हमने देखो ये निशान लगा रखा है, एक निशान यहाँ पर लगाएंगे जहाँ पर इसका शेप है, और इस तरीके से अपने सामने को हटाएंगे। हटाने के बाद हमें स्केल से इस तरीके से एक निशान लगा देना है। ये देखिए, ये लगा दिए हमने, ठीक है। ये देखो आपको नज़र आते होंगे, ठीक है, बराबर से आ रहे हैं क्योंकि पैंट काफ़ी लूज़ है, जिसकी वजह से यहाँ पर हमें स्पेस ज़्यादा नहीं मिल पाई। तो दोस्तों यहाँ पर अब हमें एक निशान लगाना है 1.25 इंच का, चाहे फिटिंग की पैंट हो या लूज़ पैंट हो। अब लूज़ पैंट में हमें यहाँ पर लेना होता है 2.5 इंच। उसके बाद में यहाँ पर हम लेंगे करीब 1.25 इंच, जहाँ पर हम जोड़ लगाएंगे थाई में, जो हमारे अंदर आ जाएगा, बाहर नहीं चमकेगा। ये लेना बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होता है, हमारी थाई अगर मानो टाइट हो जाए तो हम यहाँ पर लूज़ कर सकते हैं। अगर लटक भी टाइट हो जाए तो हमारी लटक, अगर आप थाई लूज़ करेंगे तो लटक ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी, ठीक है। अब हमें यहाँ पर ये लेना है स्केल, और इस तरीके से हमें एक निशान लगा देना है, हल्का सा क्रास। क्रास करने के बाद हमारे यहाँ पर पैंट कटिंग करने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब जो हम यहाँ से निशान लगाएंगे ना, ये वाला जो एक्स्ट्रा मार्जिन है उसका हम निशान उठा लेते हैं। तो इस जगह फंटी रखेंगे, मैंने निशान लगाया हुआ है ये वाला, शायद आपको चमकता हो ये वाला, ठीक है, ये निशान आ गया। अब इससे हमें इस तरीके से इसको रखना है, ये देखिए, और यहाँ से इसको ऐसे निशान लगाना है। तो हमें इस जगह से कटिंग करना है, या हल्की सी हम कंची लगाएंगे। दोस्तों यहाँ पर हमने कटिंग कर ली है, यहाँ पर लगाएंगे एक कट। अब हमें ये वाला यहाँ पर इसका पूरा करना है कपड़ा, तो आप कोई भी कपड़ा ले सकते हैं किसी जगह से भी, और इस तरीके से रख लें। ये देखो, ये इसके ऊपर चढ़ा के रखना है हल्का सा, आधा इंच जितना हमें सिलाई मार्जिन लेना है, ठीक है। यहाँ चढ़ा के रखेंगे, और चढ़ा के रखने के बाद अब हमें स्केल से इस तरीके से निशान लगा देना है, ये वाला, ठीक है। निशान लगाने के बाद अब यहाँ से इसको हम कटिंग करेंगे इस तरीके से। ये देखिए, ये हमारा एक्स्ट्रा मार्जिन भी आ गया। दोस्तों यहाँ पर हमारी कटिंग हो चुकी है। अगर आपका कोई सवाल है तो आप हमसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। मैं आप लोगों की सारी कमेंट्स पढ़ता हूँ और जिन लोगों को जवाब देना होता है उन लोगों को जवाब भी दे देता हूँ। दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके बताएं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.